सोचा नहीं था इस तरह से राजमा बनाऊंगा तो इतने टेस्टी बन जाएंगे आज दोस्तो हम नया रेसिपी नया वर्जन लाएं देखे आज बनाएंगे हम राजमा मसाला पुरा पहाड़ी स्टायल होगा देख सकते हैं सबसे पहले हमारे खड़ा मसाला इंकलूड है और यह रही हमारा आदा किलो राजमा जो हमने विगा रखे अब देखे इस टेप हमारा तयार हो चुका अच्छे से वास करके दोस्तो इसमें सबसे पहले प्रेशर कुकर में राजमा और फिर खड़े मसाले जो हमने आपको इंकलूड कराए थे देख सकते हो डालते हो इसमें हम थल्दी मिर्ची और नमक डालेंगे तेज पत्ता और साथ में हलका इसमें refined oil डालेंगे दोस्तों और इसमें पानी include कराएंगे देख सकते हो पानी डालेंगे और फिर इसके बाद देखे इसमें हम जो हमने मसाले दिखाए थे आपको यह देखे इसको पीस के भी डालेंगे और शाट में हमारा गरम water रहेगा एकदम जो हमने उबाला हुआ पानी डालेंगे देख सकते हो और इसके बाद इसमें हम तीन सीटी लगाएंगे प्रेसर कुकर में और तब तक हम अपने चावर बना लेते हैं तो यह देखे है हमारे जो राइस है वो तैयार हो रहे है एकदम टुकड़ा राइस है अंगुरी चावर देख सकते हैं बहुत ही ख्यानदार सी रेसिपिया और जानदार टेस्ट होगा पूरा चावर आपको दिखा देते हैं यह देखे पूरा पानी इसमें दम दनिया जीरा और खड़े मसाले दिखाए थे उसका पेस्ट बना लें हमने अच्छे से और यह देखे सबसे पहले जीरा डाला दनिया डाला और खड़े मसाले डाले और इसके बाद आप इसमें हम गार्लिक का पेस्ट डालेंगे देख सकते हो गार्लिक बहुत ही शानदार जाएका और टेस्ट लाएका दोस्तों और इसके बाद इसको ब्राउन होने के बाद इसमें हमने जो बारिक चौक किया हुआ प्याज है दोस्तों वो डालेंगे देख सकते हो दोसों गिराम हमारा प्याज है बारिक चौक किया हुआ और इसके बाद 100 गिराम हमने टमाटर के फ दिखा दिया था आपको दिखा देते हैं और साथ में जो हमने तलका मारा खड़े मसालू का जो जाइके दार आज राजमा मसाला बनाएंगे दोस्तों इसके साथ हमारा चावल बन चुका और देखें हम टमाटर फ्यूरी डालेंगे इसको पांच मिनट के लिए अच्छे से प त्रांगे बनाए गया है देख सक तेऊं हमने राजमा डाल दिये हैं और ये देखें जो पहाड़ी एंदोस्तों आपको दिखा दिया हैutral आधा किलो राजमा और इसके साथ हमारा राजमा चावल है इस्टेफ है वो तैयार हो चुका दोस्तो हमारी रेशिपी अगर आपको अच्छी लगे तो जादा से जादा लाइक शेयर सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर दबाए ताकि जो हमारी अगली रेशिपी आप तक पहुंच सके और इसी के साथ राज बोरा कुकिंग ब्लोक्स में आप लोगों का हार्दिक सागत अभिनन्दने दोस्तो इसी के साथ धन्यवाद आपको अगली रेशिपी के लिए इंतिजार करें इस